अग्यावलेकुम्टूदे आप में आल फ्रेंट्स आग के जो हमारा टापिक है वो अदेंटिफिकेशन एड बियालोजी आप स्टेबल फ्लाइज है और इसकी इकनामेक इंपोर्टेंस वहरा की बारे में पढ़ेंगे और इसकी जो मनेजमेंट है फ्लाइ मनेजमेंट वो सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बूंतालवे काम आपको प्रोवाइट करेंगे चलते हैं अपनी लेक्ट्र की तरह सबसे पहले इंटिफिकेशन एड बियालोजी आप स्टेबल फ्लाइज स्टॉमक्शी इस स्टॉमक्शी कैल्कट्रोन्स कैल्कट्रो Metallica कैल्कट्रोन्स है यह वो व Нब्लड वास पर यही पर इनका स्ट्ष एंक्ट êtes है humanity उगली है और ये यह केसपे अटाइक करती है यह ब्लाड फीटर्स है यह ज्यादा तार जो है केटर मॉइसी होते हैं जब घोड़े होते हैं उन पर ब्लड सकर है यह उस पर फीट करने के लिए अटाइक करती है ठीक है अगर यह होस्ट डिस्क में मौझूद ना हो तो फिर यह लोगों और कुटों पर भी अटाइक करती है ठीक है यह दिखाओ है फीपल एंड डॉक्स दोनों पर क्या करती है अटाइक करती है यह दे आर संट्रोपिक संट्रोपिक का मतलब यह है कि वह इंसान ही इनको फूड क्रियर करते हैं जो वहां से यह फूड वगरा लेती है ठीक है नाइक्स्ट आप आरे पास है अच्ट के भूटे इसंट्रुबिशन में इसके 18 सेपीषीज है जो के उन में इससे 18 सेपीहीमश click के ट्रॉंट्रोइड वन्वेड मौःघ मुदध यही एक यही एक है जो तूरी मतलब है इनकी फार्मिंग बगारा पर फीड करती है बाकी सारी क्या होद ब्लड से करती है यह जैद अतर किसका है लाइस्टाक के पेस्ट है मतलब कैटल्स और हर्स्ट मैंने कहा था आपको पहले उसके अटाइक करता है और वो ना मिले होस्ट यह बाद वो इनसानों और कुत्तों के अटाइक करते है ठीक है एन इस नार्माल अग्रोनमिक इंवार्मेंट लाइफस्टाक फसेलिटीज इंटिस्टेबल डस नाट यूज्यली बादर हुमन बियंग्स इनसानों के लिए क्या है यह अरगा नहीं उन पे भी अटाइक कर स साइफ के दियोंगें थे वांं मिलीमेटर नेंग्थ इसलिए लंबे हैं इसलिए लंगी ट्यूड़ू गरूव हैं अंधी अधर साइब दूसरी साइड पर क्या होते है इसकी लंगी टूड़ूड घूरू होते हैं लार्वा इमेच ओरा टैपीकल मैगेट शेफ्ट वर्म प्रीज कुछा वलावी गोश प्राम्धी ट्रंस्फुचेंट कर थिर्ट Islam Eqda है इसुष नसे इन्हें पर गेजलो कला, यहिवाल्य करीं क्लारूबबाने है Сब्सके गालवी हिए यह क्रीमि म क्लें धर के म कॉर में होता है और मौत यह को शुच्ञ है ठीक हैॉ लेक्स्त मोरें पास है इसका पूपा पूपा में तर्ण लाविस्कीन, हाडन के फॉर्मआ पूपा येवाल फूप सब्सका यह वाड़ा पूपा हैं महाने सब्सक्ता भाणर ठीक है इसका जो प्यूपरियन में यह इसका अड़्य की अटीक है। यह हॉस्पलाइचिंट फार्ट इसमेलर ही होता है बस इसमें यह दोनों सिंप्षीज को इडेंटिफय सब्देब करते हैं जो इसके अब्डामन पल यह यह वाले जो उसके उपर कलर होते हैं वो seven color spots होते हैं वो pattern के साथ होते हैं हम जो इसकी difference इसमें examination कर सकते हैं वो यह ही है कि stable fries have seven color spots in check board pattern in their abdomen बनके जो housefly में होता है वहाँ पर हमारे पास अनपेटरेंट पर abdomen पर यह होते हैं इसके फार्स होते हैं ठीक है stable fries have long beyond like both parts दूसरा इसका पहले उसके pattern जो होते हैं वो spots जो होते हैं वो pattern में होते हैं और seven sun color pattern होते हैं और जो housefly होती है और वहाँ पे ढम पर यहांदा फॉसरा है कि ये और फ़र्ष उस्तीन के लिए सब्सक्राइबण के लिए फर्ञैब सब्सक्राइब अधिकर हुद्र चौकरbels नेक्स्स हमारे पास है इसका लाइफ सेकल लाइफ सेकल में स्टेबल फ्लाइज ब्रीड मोस्ट डिकेंग और अर्गानिक मैटर ये वह इंजी कहों पे रहती है ते अलतर और दाइउनल होते हैं फीडिंग अन्यार होस्ट द्यूरिंग अर्ली मॉर्निंग लेट अफ्रनाउन वांत वैदर ये मीडल अफ दे देन कूलर फीदर ये इन तीनू टाइम पर ये आटाय करते हैं इसके आनिमल पर फीमेल लेए मल्टीपल क्रेशिज अफ एग्स ये काई गुच्छे देती है और हार गुच्छा जो होता है तक्रिबन 60-130 एग्स पर मुष्ट में होता है ये भहुत जैद अधर क्लस्टर की फार्म में अंडे देती है और नेक्स्ट आपर पर फीमेल प्रलाई में लेए अप्टू 1800 एग्स इन हार लाइफ टाइप अपनी जिल्दगी में तक्रिबन आट इन 12 to 24 hours in the 1st install lobby which feeds on mature through 3 install in 12 to 13 days 3 install lobby is transformed to the puppy within the puppy area and that will divide inside and then emerge from the puppy area the average set of bud fly's life cycle is in the field range from 12 to 20 days average 20 to 20 days depending on the environmental condition, environmental condition पे और दिवे और बहो सकता है but it is usually around 28 days ज्याद अतार है, around about one month के निस्टीक होता है All that can fly within the one hour past post emergence and we'll be ready to mate three to five days later में जोर होने के तीन थे पांच दिन के बाद ये क्या करते हैं? mating करते है, once mated, the female will start to lay five to eight days post emergence एकनामिक इंपोल्टेंट्स पढ़ते है, एकनामिक इंपोल्टेंट्स ये अटाइक करता है ज्यादातर इंसानों पे, जनवरों पे, और एकनी कल्चर अनिमाल्स and feed on their blood, blood पे सक करता है ज्यादातर, their bites are very painful इसका जो sting होता है, जो मतले, जो काट थी है वो very painful होता है, उसका stable fly is feeding one of the ears of dogs, kutu के कानूं पर and big cats can be severe problem ears का severe problem है, the flies when the animals are confined and the ears become bloody on their body, उनके कानूं से क्या होता है, खून आ रहा होता है, और spores are slow to illiving disfiguring scars, very painful sting होता है, इसका ये अनिमाल को तंग करता है, बार बार उसका है, इसकी वज़ासे अनिमाल जो होता है, वो behavior such as tamping feet and switching tails, swine cattle and horses all show reduced weight gain due to the intensive fly feeding, क्या करती है जाता है, उनका weight जो होता है, वो भी कब हो जाता है, stable flies, बार बार फीटिंग के वज़ा से, irritation के वज़ा से, वो अपना बार बार जो पूरुश होता है, उसको हिलाते रहते हैं, दोम को हिलाते रहते हैं, इनकी वज़ासे वो irritation होती है उनको, stable flies, speed on the blood of animals are there for potential vector of the blood bone, genetic disease, genetic disease भी ज्यादा तर ये create करती है क्योंके, इनसान से जानुरूर, dog, गुत, वगेरा पर ज्यादा तर फीड करती है, इसलिए, the bell to transmit the pathogens that cause disease such as anthrox, anthrox को क्या करती है, disease cause के वज़ा बनती है, और equine infections, ammonia, EIA, EIA, EIA को transmit करती है, and anaplasmosia to animal has been documented, ये document की गही है, stable fly, stable fly bites bound can also become a secondary infected by opportunistic pathogens, इसके अफ़र जहां पर ये feed कर जाती है, उसके बाद secondary infection भी हो जाता है, okay, मिलते हैं next video में, जो है, इसकी management है fly की, वह सब किसी में है, हम एक लेक्चर देंगे, उसमें सारी flys की management कर लेंगे, ठीके, इंशाल्ला मिलते हैं next video, thanks for watching,